हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप? इस वीडियो में बात करेंगे MSA versus BT Dream11 stats plus info, यानी कि Morrisville Samp Army versus Bangla Tigers के बीच में जो अबू धाबी टी टेन का मैच नंबर थ्री आज आपको खेला जाता दिखेगा। सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं, अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर नहीं जुड़े हैं, दो लाख बाईस हज़ार लोग जुड़ चुके हैं हमारे टेलीग्राम चैनल पे। वेरीफाइड टेलीग्राम चैनल आपको मिल जाएगा, लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में रखा गया है। वैसे तो आपको बता दूं बहुत लोग हैं हमारे नाम पे पैसा मांगने वाले, इसीलिए आपको बार बार बोलता हूँ लिंक से ही जुड़े जो डिस्क्रिप्शन में मेंशन है। वेरीफाइड चैनल है, वैसे आपको मुश्किल आनी नहीं चाहिए। शॉर्ट बाउंड्रीज आपको देखने को मिलने वाली हैं शेख जायद स्टेडियम में, आपको मैंने कल बताया था, लेकिन सिर्फ और सिर्फ बाउंड्रीज जैसे लास्ट ईयर अंदर आई थी वो नहीं आई। स्ट्रेट बाउंड्रीज छोटी हैं, स्क्वायर बाउंड्री एक साइड की काफ़ी बड़ी भी है। तो मान लो अगर ये ग्राउंड है तो इस साइड पे एक साइड पे आपको जो बाउंड्री है बड़ी देखने को मिल रही है, एक साइड पे आपको शॉर्ट देखने को मिल रही है और सामने की तो शॉर्ट ही बाउंड्रीज हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको समझ के चलनी है। अब यहाँ पे बॉलर क्या करेगा, वो चाहेगा कि बड़ी हिट की तरफ रन पड़े, यानी कि वहाँ फील्डर लगाएगा बड़ी बाउंड्री की तरफ और बॉलर को बॉल ही वहीं डालनी है जहाँ बड़ी बाउंड्री है। बैट्समैन को क्या करना है, गैप निकालना है, उस तरफ खेलना है जहाँ शॉर्ट बाउंड्री है। ठीक है, यही मैच चलने वाला है। लास्ट ईयर के हम पिछले तीन मैचेस देख रहे हैं अभी, कल भी मैंने आपको दिखाए थे। सौ कितनी बारी क्रॉस हुआ, छः इनिंग्स में देखोगे दो बार यहाँ और एक बार यहाँ। लेकिन जब टूर्नामेंट स्टार्ट हुआ था उसमें हर इनिंग में पहले चार मैच में सौ क्रॉस हुआ था। यही मैंने बोला था कि 2022 में भी मैं उम्मीद करने वाला हूँ इस साल। अब हुआ क्या वो देखते हैं, लेकिन आप देखो विकेटों में फास्ट ने बढ़िया किया था, इस बारी ऑलरेडी स्पिन ने बढ़िया किया है। अगर आपने पहला मैच देखा स्पिन ही गेम चेंजर था। यहाँ पे शमजी ने बहुत बढ़िया ओवर डाला, पीयूष भाई ठीक है। आपने पीटर हर्जोग्लू को अगर देखा उन्होंने बढ़िया ओवर डाला। हमने कल बात करी थी इस बार क्वालिटी ऑफ स्पिनर बहुत बेहतर हो गई है, वो आपको देखने को मिला। पोलार्ड ने गलती करी, अकेल हुसैन से ओवर नहीं करवाया और खामियाजा भुगतना पड़ा। अब 25 में से यहाँ 14 विकेट फास्ट 8 स्पिन, तो दोनों फास्ट स्पिन गेम में आए। रन्स जनरली 100 क्रॉस हुए, यहाँ पे नहीं हुए, 99 रह गए, बाकी ऑलमोस्ट 100 रन तो क्रॉस हुई। इसमें भी लास्ट ओवर में रन नहीं पड़े क्योंकि फैबियन एलन इंजर्ड थे, वो भाग नहीं रहे थे शॉट लगा के, या फिर नॉन स्ट्राइक पर रह गए थे, बॉलर रन ही नहीं लगा रहे थे उनके। तो कुछ भी यहाँ पे आप कह सकते हो कि गलत नहीं था, हंड्रेड प्लस आराम से हो जाना चाहिए था। ठीक है, अब हम न्यू टीम्स की बात करते हैं। मॉरिसविले सैम्प आर्मी जो अपना पहला मैच खेलेगी उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे प्लेयर्स देखने को मिल रहे हैं, जैसे Johnson Charles, David Miller, Moeen Ali जो डाउटफुल हैं इस गेम के लिए, शिमरॉन हेटमेयर, ठीक है, बिग गुयानीज काफ़ी बड़े अच्छे हिटर हैं, ड्वेन प्रेटोरियस इंजरी से रिटर्न कर रहे हैं, कॉलिन डी ग्रांडहोम है, बैस द लीडे रिसेंटली नीदरलैंड के लिए बहुत अच्छे रहे थे वर्ल्ड कप में, करुणा रत्ने का डाउटफुल है क्योंकि रिसेंटली न्यूज़ आया कि बैन हुए हैं कुछ, लेकिन उस पर बैन पे अभी कंफर्मेशन नहीं है क्योंकि कुछ लोग ये भी कह रहे हैं शायद खेलेंगे, एक्सेस अगर कुछ करते हैं और मिस्टेक तो बैन होंगे, सो ये कंफर्म नहीं है। Basil Hameed local UAE player बहुत बढ़िया, गाटन है left hand batsman, left arm fast, team बढ़िया है, एनरिक नोटे जैसे फास्ट बॉलर, कॉटरेल हैं, Raza local left arm orthodox bowler. ठीक है, यूएई के लिए काफ़ी मैचेस खेले हैं Ahmed Raza. So basically probable eleven मैंने आपके लिए लिखी है। इसमें एड्रियस गूस का नाम है जो साउथ अफ्रीका के 28 वर्षीय प्लेयर हैं, बढ़िया विकेट कीपर बैट्समैन है, ओपनिंग करते आपको दिख सकते हैं। अब टीम के ऊपर है वो ओपनिंग करवाती है कि नहीं, एक प्लेयर तो मिनिमम इनको खिलवाना ही रहता है जो कि यूएई का रहेगा, तो मुझे लग रहा है यहाँ बेसिल हमीद खेलने चाहिए और शायद अहमद रजा, यानी कि दो प्लेयर भी ये खिला सकते हैं, ठीक है। जॉनसन चार्ल्स ओपनिंग करेंगे, अगर मोइन अली यहाँ पे ठीक हो गए तो एड्रियस गूस की जगह खेलेंगे, ठीक हो गए नहीं अगर पहुंच गए, क्योंकि अभी आपको पता है इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया की दो दिन पहले ही सीरीज़ खत्म हुई है, उसके बाद आके फिर फिट हो भी जाना या फिर आप कह लो जेट लैग खत्म हो जाना, आराम कर लेना, बॉडी को तैयार करना मैच के लिए टाइम लगता है। तो आज खेलेंगे या नहीं देखते हैं मैच के टॉस टाइम पे, अदरवाइज उनको तो लेना इंपॉर्टेंट है अगर खेलते हैं तो, ठीक है। तो इनकी टीम में लेफ्ट हैंडर बहुत तगड़े हैं, हेटमेयर हो गए, मिलर हो गए, तो सामने के ऑफ ब्रेक बॉलर पे एक बार ध्यान देंगे, क्या पता कोई हो जो हमें इंपॉर्टेंट काम करके दे, ठीक है। ये मॉरिसविले सैम्प आर्मी के सारे स्टैटिस्टिक्स हैं, इसमें जॉनसन, ये टी ट्वेंटी के स्टैट्स है, ध्यान रखना। इसमें कुछ और भी प्लेयर है जैसे राजा अफिकुल्ला खान, कुछ खास स्टैट नहीं है, तीन मैच में तीन विकेट। लोकल प्लेयर्स में मेरे को लगता है, लेकिन इनके पास ऑलरेडी प्लेयर्स हैं जैसे कि ऑलरेडी बता चुका हूँ, बेसिल हमीद जो खेलने चाहिए या फिर अहमद रज़ा। ओबस पियानियर जिसको शायद नहीं पता आपको बता दूंगा कौन है ये, विराट कोहली के सामने खेले थे, पीयूष भाई कहाँ पे खेले थे वो भी आपको बताऊंगा, अभी हर चीज़ बताऊंगा, ठीक है। अभी आप स्टैट्स देख लो, मान लो आपको प्रिटोरियस का स्टैट देखने हैं, एक सौ तिरासी मैच में तेईस सौ अट्ठाईस रन है, बीस का एवरेज, पाँच अर्धशतक, सेंचुरी नहीं है टी ट्वेंटी में, और एक सौ चालीस विकेट है, ठीक है। इस हिसाब से आप सबके रीड कर सकते हो stats. Moeen Ali last time fifty तो एक किया, लेकिन रेगुलर थर्टीज मार रहे थे, दस मैच टू फोर्टी नाइन। चार्ल्स बारह मैच एक सौ इक्यावन था, जन्नत आठ मैच वन फिफ्टी वन, कॉट्रेल सात मैच सात विकेट, करीम जन्नत आठ मैच तीन विकेट। अब हम देख रहे हैं बांग्ला टाइगर जो ऑलरेडी एक मैच खेल चुकी है, हमने कल इनके रोल्स भी देखे थे, आज फिर एक बार आप नज़र ला सकते हो। यहाँ पे ओपनिंग कर रहे हैं दोनों left hander, Zazai, Evin Lewis, then Joe Clarke, then Colin Munro. इनकी टीम में भी लेफ्ट हैंडर है, तो सामने जो यहाँ पे ऑफ ब्रेक बॉलर्स हैं ध्यान रखना, बेसिल हमीद हमें देखने को मिले थे। इनकी टीम में कोई खास ऑफ ब्रेक बॉलर अगर आपको देखने को मिले तो वो रोहन मुस्ताफा ही है, तो ये भी गेम चेंजर बन सकते हैं due to many left handers out there, ठीक है। और रोहन मुस्ताफा ने यहाँ पे दो ओवर किए भी पिछले मैच में, दो विकेट निकाली, छठा और आठवां ओवर मिला था। पथिराना को दो ओवर मिले थे, पांचवा सातवां, शाकिब ने पहला तीसरा डाला, बेनी होवल चार ओवर डाल, चौथा ओवर डाला, एक ही डाला था। जेक बॉल ने दो डाले थे और उमैर अली को एक ओवर की पता नहीं किस खुशी में दिया था, जबकि बेनी हॉल का ओवर लाजवाब था। सो ये इनके लिए स्टैट्स आपको देखने को मिल रहा है। रन वाइज एवन लुइस और मनरो चले थे, शाकिब ने चौदह किए थे, बेन कटिंग ने इलेवन not out किए थे। ये बांग्ला टाइगर के फुल स्टैट्स हैं, इनके भी आप देख सकते हो स्टैट्स, ठीक है। इसमें यासिर कलीम डोमेस्टिक प्लेयर है, उनके मैंने पिछले चार मैच के स्टैट्स दिखाए हैं, अस्सी थर्टी नाइन गेंदों में छः दो और पाँच रन, ठीक है। बाकी ये इनके लास्ट ईयर के स्टैट्स हैं, हमने कल भी देखे थे। चलिए अपनी टीम करने चलते हैं।
दोस्तों अगर आप फुटबॉल वर्ल्ड कप में इंटरेस्टेड है तो एक बहुत अच्छी एप्लीकेशन आपको बता रहा हूँ जहाँ क्रिकेट और फुटबॉल दोनों आप खेल सकते हो। ट्वेल्थ मैन न्यू एप्लीकेशन है, ज़्यादा लोग अभी यहाँ पे नहीं खेल रहे। फुटबॉल एक्चुअली काफ़ी खेलते हैं, पहले फुटबॉल थी यहाँ पे, अब क्रिकेट भी आ गया है। डिफरेंट काइंड ऑफ एप्लीकेशन है, मस्ट ट्राई है आपके लिए। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जो ट्राई करना चाहता है कर सकता है। अभी मैं थोड़ा यहाँ पर खेल लेता हूँ स्पेशली फुटबॉल में। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, कोड आपके लिए रहेगा फोरकास्ट टी एम, ध्यान रखेंगे। अच्छा, अब मैं आपको लेकर चलता हूँ टीम के ऊपर। दोस्तों जब आप अपनी टीम सेलेक्ट करने आएंगे, विकेट कीपिंग सेक्शन में आपको जॉनसन चार्ल्स मिलेंगे और जो क्लार्क मिलेंगे। नूरुल हसन लास्ट मैच खेले नहीं और वैसे भी इतने पावर हिटर नहीं है बड़े टी टेन के हिसाब से। यासिर कलीम उतना नाम नहीं है, पावर हिटर ज़रूर है लेकिन मैं सिलेक्ट नहीं कर सकता। एड्रियस गूस है जो टी ट्वेंटी लीग्स में साउथ अफ्रीका में बहुत खेले हैं, ठीक है। आपने अगर यहाँ पे तो दो तीन साल पहले देखा था तो इनका काफ़ी नाम प्रचलित होने लगा था क्योंकि एक बहुत अच्छी इनिंग्स इन्होंने खेली थी, तीस बॉल साठ रन टाइप की। लेकिन उसके बाद आपको बता दूं ज़्यादा लाइमलाइट में आए नहीं। एड्रियस गूस साउथ अफ्रीका की टीम के लिए भी कभी रेकरिंग में आए नहीं है। प्लेयर ख़राब नहीं है, तेज़ खेलते हैं लेकिन उतने कंसिस्टेंट नहीं है, बट आपके लिए डिफरेंट प्लेयर हैं। ओपनिंग पे आएंगे, ज़्यादा लोग जानते नहीं है तो ट्राइबल रहेंगे, ठीक है। ये आपको बता दूंगा, ऑर्डर वैसे ऊपर नीचे हो सकता है, इट्स टी टेन, बट हाँ ओपनिंग ज़्यादातर इन्होंने लाइफ में करी है। अगर मोइन अली खेलने वाले हैं फिर इनकी जगह नहीं बचेगी। जॉनसन चार्ल्स, जो क्लार्क दोनों मुझे ओपनर दिख रहे हैं, दोनों ही विकेट कीपिंग करने चाहिए, इसीलिए मैं दोनों को लेकर चल रहा हूँ। अच्छा माफ़ करना, जो क्लार्क ओपनर नहीं है, जो क्लार्क वन डाउन पे आए थे लास्ट मैच और हो सकता है कि इस मैच टू डाउन पे आए। पीयूष भाई आपको क्यों लग रहा है इस मैच में टू डाउन आएंगे? लास्ट मैच में दोस्तों इनको वन डाउन भेजा गया था, पहली गेंद पे आउट हो गए थे, फिर आए थे मनरो जिन्होंने बहुत अच्छा कर दिया था। तो जो क्लार्क एक्चुअली बहुत बढ़िया कवर पे कैच दे बैठे थे, शॉट बहुत तगड़ा था बट फील्डर के हाथ में दे दिया, तो काम कर सकते हैं, खराब प्लेयर नहीं है, ठीक है। मैं फिर बता देता हूँ, जॉनसन चार्ल्स ओपनिंग आएंगे, जो क्लार्क वन डाउन पे या टू डाउन पे आएंगे, डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन, ठीक है, ध्यान रखना है। बल्लेबाजी में यहाँ पे जो आपके पास विकल्प है दोस्तों उसमें एवन लुइस आपको देखने को मिलेंगे। लास्ट मैच में ओपनिंग पे बहुत खराब फॉर्म में थे टी टेन लीग से पहले, लेकिन टी टेन लीग के पहले मैच में पचास कर दिया। मेरे शब्द कल यही थे कि यहाँ के विकेट्स फ्लैट होने वाले हैं स्टार्ट में, यहाँ जजाई, लुइस ये प्लेयर्स भी बहुत तगड़े रन कर सकते हैं, ठीक है। मनरो मैंने नेक्स्ट लिए हैं, नेक्स्ट मैंने लिए डेविड मिलर, सभी के सभी लेफ्ट हैंडर हैं, इवन मोइन, हेटमेयर, जजाई, आप देख रहे हो इन दोनों टीम्स के लेफ्ट हैंडर प्लेयर भरे हुए हैं, जिस वजह से ऑफ ब्रेक बॉलर्स इस मैच में काम आएंगे। सो अगर मोइन अली खेलते हैं आपके सीधा कैप्टनसी विकल्प है, क्योंकि फिर ये बॉलिंग भी करके जाएंगे right arm off spin. But problem ये है कि मोइन अली अभी इंग्लैंड ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ में खेल रहे थे, so we are not so sure आज अवेलेबल होंगे और खेलेंगे कि नहीं। हेटमेयर को भी मैंने लिया है दोस्तों, लेकिन मैंने यहाँ पे जजाई को अपनी टीम में जगह नहीं दी, जबकि ओपनर है, खराब प्लेयर नहीं है। ओपनिंग पे आके तेज़ी से रन करने की कोशिश करते हैं, तीस पैंतीस भी मार दिए तो हैरान मत होना, क्योंकि लास्ट टाइम के टॉप स्कोरर हैं, ठीक है। अब यहाँ जदरान की अगर मैं बात करूँ, बहुत तगड़ा टैलेंट है अफगानिस्तान के लिए, बहुत ज़्यादा अच्छा प्लेयर है, लेकिन वनडे फॉर्मेट में ज़्यादा अच्छा है। और मैं आपको बता दूं अभी मोस्ट लाइकली नहीं खेलने वाले, क्योंकि अभी एक वनडे सीरीज़ है अफगानिस्तान की श्रीलंका से, पच्चीस से ही शुरुआत है, तो लगता नहीं खेलेंगे। बाकी अली सूरी ओ पियानियर, इसमें आपको बता दूं पियानियर के बारे में, लेकिन उससे पहले सूरी भाई लोकल प्लेयर हैं, यूएई के लिए ओपनिंग करते आए हैं मोहम्मद वसीम के साथ, प्लेयर ख़राब नहीं है अगर खेलते हैं, ध्यान में रख सकते हो। ये इनके पास ज़रूर ऑप्शन रहेगी कि इनको भी खिला लिया जाए, ठीक है, क्योंकि एक प्लेयर यूएई का खिलाना ज़रूरी है। लेकिन ओ पियानियर ये कौन है? 2008 अंडर 19 वर्ल्ड कप में साउथ अफ्रीका की टीम का हिस्सा थे, वही 2008 की टीम जिसमें पार्नेल ने साउथ अफ्रीका को कैप्टनसी करी थी। इंडिया ने फाइनल खेला था साउथ अफ्रीका से और हराया भी था। विराट कोहली उसमें 2008 में इंडिया के कप्तान थे, जडेजा उस टीम का हिस्सा थे, प्रदीप सांगवान थे, श्रीवत्स गोस्वामी थे, बट बहुत ही उस टाइम पे प्रचलित हुए थे क्योंकि ओवर भी बहुत डालते थे। अब ये ओवर कम करते हैं लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अपने, बट बढ़िया बल्लेबाजी आपको करके दे सकते हैं। मैं उतना रेकमेंड नहीं करूंगा, but maybe some sort of player जो डिफरेंशियल हो, बट उतना रेकमेंड नहीं करूंगा, ठीक है। सो यही प्लेयर्स हैं जिनके साथ मैं अभी जा रहा हूँ। ऑलराउंडर्स पे शाकिब मेरा पहला विकल्प है भाई, दो ओवर भी कर दिया और बल्लेबाजी का भी ऑप्शन अच्छा है। ड्वेन प्रिटोरियस देखो इंजरी के बाद आए हैं, लेकिन आपको अच्छे खासे ओवर भी देते हैं, बढ़िया बल्लेबाजी भी, तो शाकिब और प्रिटोरियस दोनों मैंने ले लिए। इनको लेते ही मेरे ऑलराउंडर के ऑप्शंस कट हो रहे हैं, चाहे वो बेन कटिंग हो, चाहे बैस दे लीडे हो, चाहे इफ्तिकार अहमद जो कि तगड़े हिटर हैं और ऑफ ब्रेक बॉलर हैं। मैंने आपको क्या बोला था, कौन इसमें काम आ सकता है? इफ्तिकार अहमद जैसे ऑफ ब्रेक बॉलर्स काम आ सकते हैं। सो इफ़ इफ्तिकार अहमद खेलते हैं, आप इनकी बॉलिंग से इनको अच्छा करते देख सकते हो। क्योंकि ये फर्स्ट मैच में नहीं खेले तो मैं कह नहीं सकता कि क्या होगा, ठीक है, ध्यान रखना। तो मैंने प्रिटोरियस को लिया, मुस्ताफा को लेने का मन जरूर है ऑफ ब्रेक बॉलर, फिर उस केस में किसी एक बल्लेबाज को तगड़े छोड़ना पड़ेगा, वो देखेंगे बाद में, ठीक है। बाकी कॉलिन डी ग्रैंडो में कुछ ओवर भी कर सकता है, बढ़िया बल्लेबाजी भी। ग्रेगरी हमीद जनत में, हमीद भी एक ऑफ स्पिनर है, खराब नहीं है। करीम जनत बॉलिंग भी कर लेते हैं, बल्लेबाजी भी, लेकिन देखना होगा कि कितने ओवर मिलने की उम्मीद है डिपेंडिंग ऑन ऑर्डर। जैसे हमने बीस की बात कर ली थी टॉस टाइम पे, जस्ट आपको पता होगा जो टेलीग्राम में थे कि गलती हो गई उनको लेना, क्योंकि ओवर दिख नहीं रहे थे और एक ही ओवर डाला था। ना बॉलिंग में बहुत अच्छे विकल्प जो हैं मुझे लगते हैं पथिराना और हॉवल। हॉवल का ओवर कटा जिस वजह से हॉवल को आप छोड़ सकते हो, लेकिन ये बंदा बल्लेबाजी भी करता है, कैचिंग पोजीशंस में भी रहता है। देन दोस्तों यहाँ पे एनरिक नॉर्टे मुझे मस्ट हैव लगता है, तगड़ी बॉलिंग करते हैं। टी टेन में क्या है कि एक दो ओवर में आप रन खा लो, लेकिन विकेट ले गए तो काम कर दिया, और बॉलर ले जाते हैं विकेट। सो अगर कोई चाहता है, जैसे हेटमेयर को आपने नहीं लेने का मन यार, तो रिस्क ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जो क्लार्क को नहीं लेने का मन तो रिस्क लो, कॉट्रेल को ले लो। मोहम्मद आमिर के तो एनओसी मिला नहीं, खेलने का कम चांस है। जॉर्ज गार्टन बढ़िया लेफ्ट आर्मर है। जेक बॉल ने पिछले मैच में टेंथ ओवर डाला है, डेथ ओवर डाला था, बट विकेट नहीं मिली। एक्चुअली इनकी बॉल पे बच्चों वाला कैच शाकिब अल हसन ने आयरन पोलार्ड का छोड़ा था, ठीक है। बाकी ऑप्शंस बहुत हैं, लिंटॉट खेले नहीं, चाइनामैन गेंदबाज है, बहुत बढ़िया, लेफ्ट आर्म अनऑर्थोडॉक्स स्पिन करते हैं, Mrityunjay Chaudhary fast bowler, Sreesanth fast bowler, लेकिन लास्ट मैच इनको खिलाया नहीं बांग्ला टाइगर ने। तो इन दोनों में से फिलहाल के लिए मैंने क्या किया है, फिलहाल के लिए जॉर्ज गार्टन को पिक किया है, आप जेक बॉल को भी पिक कर सकते हो। ये बनता है दोस्तों मेरा टीम। इसमें आपको जो चेंज करने का मन हो आप चेंज कर सकते हो अपने दिल के अनुसार। मैंने अपनी कप्तानी ड्वेन प्रिटोरियस को दी है, इंजरी कंसर्न रहा है रिसेंट टाइम में, but I am backing him. VC मैंने अपना शाकिब अल हसन को बनाया, इसमें आप चेंज कर सकते हो क्योंकि ये दोनों को एज मेन बॉलर देखना। बल्लेबाजी में आपको अगर कोई प्लेयर चाहिए, David Miller man in form है, ठीक है। एवन लुइस लास्ट मैच पचास, जॉनसन चार्ल्स ओपनिंग पे हैं। सो ये कुछ आप चेंजेस कर सकते हो, मैंने आपको अपनी टीम दिखा दी है। लिंक दोस्तों आपको टेलीग्राम का वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।